नमस्कार, हेगिदीरा, hello everybody, welcome to our channel. तो यार आज हम लोग बात करेंगे रॉबर्ट मूवी की, जो कि फाइनली रिलीज हो गई है। अब ये जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ ये मैं नहीं कर सकता क्योंकि मैं कोई एक्टर हूँ नहीं। अब ये कौन बेटर कर सकता है उसके लिए तो आपको ये मूवी ही देखनी पड़ेगी। खैर आज हम लोग बात करेंगे रॉबर्ट मूवी की, जिसकी ओवरऑल लेंथ दो घंटे पैंतालीस मिनट की हुई। आपको Kannada language with English subtitles देखने को मिल जाती है। थिएटर्स में ये कोई ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज नहीं हुई है, बट ये मूवी कैसी है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक बिग शाउट आउट देना चाहूंगा मेरे सब्सक्राइबर सनी सूर्यवंशी को, जिन्होंने सही बताया था कि भाई ड्रैकुला बॉर्न कब हुआ था और उसकी डेथ कब हुई थी। ये सारी चीज़ें है क्या नहीं समझ में आया, प्रीवियस वीडियो चेकआउट करना, लेकिन इस वीडियो के बाद। खैर अब हम लोग बात करेंगे रॉबर्ट मूवी के प्लॉट की, जो कि फोकस करता है राघवा पे, जो कि रहता है लखनऊ में अपने बेटे अर्जुन के साथ। राघवा एक कुक है और बहुत ही शरीफ इंसान है, बहुत ही ज़्यादा शरीफ इंसान है और एकदम अपोजिट है राघवा का बेटा अर्जुन। खैर अब कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब अर्जुन कुछ ऐसी चीज़ें कर देता है जिसके बाद राघवा के अंदर का डेमन नहीं रॉबर्ट जाग जाता है। उसके बाद कहानी में क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं उसके लिए तो आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। खैर अब बात करें इस मूवी के कॉन्सेप्ट की, जो कि मेरे हिसाब से एक टिपिकल साउथ मूवी वाला कॉन्सेप्ट है, यानी कि इससे सिमिलर आपने बहुत सारी साउथ मूवीज देखी है, लेकिन येट अगेन जब आप रॉबर्ट मूवी को देखते हो तो आपको ये मूवी अच्छी लगती है सिर्फ एक ही इंसान की वजह से, वो है चैलेंजिंग स्टार दर्शन। और बस इन्हीं के मैजिक की वजह से आप ये मूवी स्टार्ट से लेकर एंड तक देखते हो, एंजॉय करते हो। बट ऐसा नहीं कि ये मूवी पूरी तरह से परफेक्ट है, इस मूवी में कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है जो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। खैर उसके अलावा इस मूवी में अगर कैरेक्टर्स की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऐसे कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं जिससे आप लोग इमोशनली कनेक्ट हो पाते हो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल राघवा और उनके बेटे अर्जुन से, और रॉबर्ट और उसके दोस्त जिसका यहाँ पर रोल प्ले किया विनोद प्रभाकर। तो ये कुछ चार कैरेक्टर्स है जिससे आप लोग इजीली कनेक्शन बना लेते हो और इनको इस पूरी मूवी में बहुत ही अच्छी तरह से लिखा है। उसके अलावा इस मूवी के सिनेमाटोग्राफी की बात करेंगे तो हर एक सीन को बहुत ही गजब का शूट किया है, स्पेशली जो एक्शन सीन्स है वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगे। और जो एक पहला एक्शन सीन है जहाँ पर राघव के अंदर का रॉबर्ट जागता है, वहाँ पर जो लाइटिंग का यूज़ किया और जिस तरह से रवि किशन को वहाँ पर बताया है, भाई गजब। वो सीन मतलब सीटी बजाने वाला था और उस टाइम पे जो मोमेंट था वो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, अगर करता तो आप लोग अभी टिकट बुक कर देते। मूवी का बी जी एम आउटस्टैंडिंग है, ना ना वो मैं नहीं कर सकता यार, इतना बड़ा मैं म्यूजिक डायरेक्टर भी नहीं हूँ। और अभी जब बी जी एम का जिक्र हुआ ही है तो वो जो पहला सीन है जहाँ पर हमें रवि किशन से वो भिड़ते हुए नजर आते हैं, तो उस सीन में ना, सीन में जो दर्शन सर है वो यार भाग रहे भिग रहे नहीं है, मतलब बंदा सिर्फ चल रहा है, लेकिन वो चलने में इतना वो एक स्कैरी फील हो रहा था और उसमें जो बी जी एम बज रहा था और जिस अमाउंट ऑफ वहाँ पे एक्शन की कोरियोग्राफी की गई है वो यार मतलब एक मुझे एक अलग एक्सपीरियंस हुआ। और मेरे लिए चैलेंजिंग स्टार दर्शन सर की ये पहली मूवी थी जो मैंने थिएटर में देखा। मानना पड़ेगा उनकी जो फैन फॉलोइंग है वो मुंबई में भी बहुत अच्छी खासी है, यानी कि वो ऑडियंस जो उनकी मूवीज़ देखती है, जो यहाँ पर रहते हैं, यार क्रेज नेक्स्ट लेवल का था। उसके अलावा मूवी में अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो यार हर एक एक्टर ने अपने हिस्से के रोल को अच्छी तरह से किया है, लेकिन ये मूवी पूरी की पूरी बेस्ड है चैलेंजिंग स्टार दर्शन सर पर, और उनके अलावा आपको ये मूवी में कोई अच्छा लगेगा ही नहीं, मतलब बस वही वो नज़र आएंगे। वो यहाँ पर हमें दो अलग अपोजिट रोल्स में नज़र आते हैं और दोनों को उन्होंने बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही बिलीवेबल वे में निभाया। लेकिन स्पेशली मुझे जो उनका रॉबर्ट वाला रोल था वो ज़्यादा अच्छा लगा और माइंड ब्लोइंग था। वो पोर्शन था ना जो मूवी का, वो मुझे पर्सनली बहुत इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन वहाँ पर थोड़ी बहुत चीज़ें काट छाट कर सकते थे। तो अब काट छाट की बात आ गई तो नेगेटिविटी की बात कर देता हूँ। मूवी की लेंथ दो घंटे पैंतालीस मिनट की, जो कि मेरे हिसाब से वर्थ वॉच नहीं है। अगर ये मूवी हिंदी में रिलीज़ होती तो मेकर्स को इसको दो घंटे पंद्रह मिनट या ढाई घंटे की भी करते तो वो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि जो तेरह से पंद्रह मिनट जो एक्स्ट्रा है ना इस मूवी के, वहाँ पर चीज़ों को ड्रैग किया। अब यहाँ पर स्पॉयलर्स निकल जाएगा, लेकिन मैं आप हिंट दे के बता दूं कि जो रॉबर्ट वाला जो पोर्शन था ना, जो एक मेजर पोर्शन था, तो उसमें से चीज़ों को ईजीली एडिट किया जा सकता था। अननेसेसरी के सीन्स डाले गए वहाँ पर, तो उसको हटा देते तो ये मूवी ढाई घंटे की बनती और ये मूवी और भी ज़्यादा अच्छी होती। यहाँ पर आपको इमोशंस, कॉमेडी, एक्शन, फ्रेंडशिप, यानी कि हर एक चीज़ का एक परफेक्ट बैलेंस देखने को मिलेगा। अगर पेरेंटल गाइडेंस की बात करेंगे तो यार चैलेंजिंग स्टार दर्शन सर की ये मूवी है, आप अपनी फैमिली के साथ जाके देख सकते हो। इसमें कुछ भी एडल्ट सीन मुझे तो नज़र नहीं आया, अगर आप लोग को नज़र आया तो बता देना भाई। मैं इस मूवी को रेटिंग दूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। आप लोग को ये मूवी देखना तो ज़रूर जाके एक बार देखना, और अगर आप लोग दर्शन सर के फैन हो तो यार मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, आपने ऑलरेडी टिकट ले लिया होगा। यार बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.